Hello students, welcome back to my YouTube channel. बच्चों, आज हम लोग सर्कल चैप्टर का जो कंसेप्ट पढ़े थे पिछले क्लास में, सर्कल का जो थ्योरम पढ़े थे, उस पर रिलेटेड सवाल करेंगे एक्सरसाइज 10.1। इसीलिए आपने हेडिंग देखा होगा class 10th exercise 10.1 NCERT circle, जिसका कि हम लोग डिस्कस करेंगे। एनसीईआरटी के एक्सरसाइज 10.1 में बच्चों टोटल 4 क्वेश्चंस है, जिसको कि हम लोग आज सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो आप अपना कॉपी पेन लेके तैयार हो जाएं और हम लोग चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपना नोटिफिकेशन का बेल भी दबा लें, ताकि आपको मैथ्स के रिगार्डिंग रेगुलर अपडेट्स तुरंत आप तक पहुंच जाए और आप उसको वॉच करके कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट गेन करें। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, इतना तो आप हमारे लिए कर ही सकते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, टाइम वेस्ट ना करते हुए अपन स्टार्ट करते हैं चैप्टर सर्कल का प्रॉब्लम्स एक्सरसाइज 10.1। ठीक है, पहला सवाल देखिए बच्चे क्या कहता है। पहला सवाल है how many tangent can a circle have. किसी भी सर्कल में हम लोग टेंजेंट कितना खींच सकते हैं, एक कोई सर्कल है उसमें कितना टेंजेंट आप खींच सकते हैं। तो आपको मैंने बताया था पिछले क्लास में कि टेंजेंट का मतलब क्या होता है कि जो सर्कल को एक पॉइंट पे टच करे, सिंगल पॉइंट पे टच करे, उसी को हम लोग टेंजेंट बोलेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं बच्चे, लेट अस एक सपोज सर्कल बनाए, ये सर्कल का ये लाइन, ये एक लाइन एक पॉइंट पे टच कर रहा है तो ये एक टेंजेंट हो गया। इसी तरह से अगर ऐसा खींचे तो ये एक टेंजेंट हो गया। इसी तरह से अगर ऐसा खींचे तो ये एक टेंजेंट हो गया। सॉरी, ये थोड़ा सा इधर चला गया, टच करके निकल रहा है। फिर इसी तरह से इधर खींचिए एक टेंजेंट, फिर ऐसे ही एक टेंजेंट, मतलब टेंजेंट सर्कल के एक पॉइंट पे टच करके निकलता है। और सर्कल पे कितना पॉइंट है, how many points in a circle, इसका सर्कल पे तो इन्फिनाइट सेट ऑफ पॉइंट है ना बच्चे। सर्कल पे कितना पॉइंट है, इन्फिनाइट। हर एक पॉइंट से एक टेंजेंट अगर पास करेगा तो कितना टेंजेंट हो जाएगा, जितना पॉइंट होगा उतना ही टेंजेंट होगा। इसका मतलब एक सर्कल में हम लोग कितना टेंजेंट खींच सकते हैं, infinite number of tangents can in a circle है। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका, infinite, infinite tangents we can draw in a circle. किसी भी सर्कल में हम लोग कितना टेंजेंट खींच सकते हैं बच्चे, इन्फिनाइट टेंजेंट खींच सकते हैं। और टेंजेंट जिस पॉइंट पे टच करता है इसी को हम लोग बोलते थे पॉइंट ऑफ कंटेक्ट। ये पहले भी हम लोग पढ़े थे पॉइंट ऑफ कंटेक्ट, जिसको कि शॉर्ट में अपन क्या लिख सकते हैं बच्चे, शॉर्ट में अपन पीओसी लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, शॉर्ट में अपन इसको क्या लिख सकते हैं, पीओसी लिख सकते हैं। अब देखिए दूसरा नंबर का सवाल है fill in the blanks. Fill in the blanks क्या कर रहा है, a tangent to a circle, किसी सर्कल में जो टेंजेंट है intersect it in dash point. Circle में टेंजेंट इसको कितने पॉइंट पे काट रहा है, देखिए आप सिंगल पॉइंट पे काट रहा है, यहाँ देखिए सिंगल पॉइंट पे काट रहा है, सिंगल पॉइंट पे काट रहा है। इसका मतलब किसी भी सर्कल में सर, सर्कल में टेंजेंट <clears throat> जो है ना बच्चों, वो सर्कल को एक ही पॉइंट पे काटेगा। कितना पॉइंट पे काटेगा, एक ही पॉइंट पे काटेगा। That is only a single point. किस पॉइंट पे काटेगा बच्चों, सिंगल पॉइंट पे काटेगा। इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, कितना पॉइंट, सिंगल पॉइंट। क्या हो जाएगा, सिंगल पॉइंट।
अब देखिए दूसरा नंबर का सवाल काफ़ी अच्छा सवाल है, कह रहा है a line intersecting a circle. एक लाइन है, लाइन और लाइन सेगमेंट में बच्चों मैंने आपको पहले क्लास में बताया था अंतर। लाइन सेगमेंट का एक फिक्स लेंथ होता है और लाइन का कोई फिक्स लेंथ नहीं होता, वो दोनों तरफ एक्सटेंडेड हो सकता है। एक लाइन है तो हमने एक सर्कल ड्रॉ किया, एक लाइन खींच दिया, एक लाइन खींच दिया, ये एक लाइन है और ये लाइन जो है, ये line intersecting a circle in two point, ये दो पॉइंट पे सर्कल को इंटरसेक्ट कर रहा है, इसको क्या बोलेंगे? तो मैंने आपको पिछले क्लास में पढ़ाया था, इसको क्या बोलेंगे हम लोग? सीकेंट बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे? सीकेंट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चे? इसका आंसर हो जाएगा सीकेंट, सीकेंट। इसको क्या बोलेंगे हम लोग? सीकेंट। अब देखिए नेक्स्ट सवाल सी नंबर देखिए, a circle can have how many parallel tangent. एक सर्कल में हम लोग कितना पैरेलल टेंजेंट खींच सकते हैं? कम से कम एक सर्कल में हम लोग कितना पैरेलल टेंजेंट खींच सकते हैं? देखिए एक टेंजेंट ये और ये एक टेंजेंट, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल होगा। क्यों? क्योंकि देखिए ये सेंटर है सर्कल का, ये एक टेंजेंट है और एक टेंजेंट है, ये सेंटर से जो लाइन आएगा इस पर 90 होगा, ये थ्योरम हम लोग पिछले क्लास में पढ़े थे। और फिर इसी तरह से सेंटर से ये लाइन इसको पॉइंट ऑफ कंटेक्ट पे टच करेगा 90, 90, 90, 180, सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल हो गया, कंजुगेटिव एंगल्स। इसका मतलब ये टेंजेंट टी वन टेंजेंट और टी टू टेंजेंट आपस में क्या हो गया? पैरेलल हो गया। टी वन और टी टू टेंजेंट आपस में क्या हो गया? पैरेलल हो गया। उसी तरह से एक पेयर तो ये हुआ, आप इधर यहाँ भी खींच सकते हैं और एक यहाँ भी खींच सकते हैं। ये टी थ्री बोल दीजिए और इसको टी फोर बोल दीजिए। यहाँ से भी सेंटर से लाइन जाइएगा तो ये 90 आएगा, सेंटर से ये लाइन 90 आएगा, तो इसके केस में भी टी थ्री भी पैरेलल होगा टी फोर के। तो कितना पैरेलल टेंजेंट्स हम लोग खींच सकते हैं कम से कम, एटलीस्ट एक T one parallel to T two, दूसरा T three parallel to T four, कम से कम इतना तो खींच ही सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तो आप कितना भी खींच सकते हैं। तो वही सवाल में बोला a circle can have how many parallel tangent at most. At का मोस्ट का मतलब क्या हो गया? मैक्सिमम इतना, इतना तक खींचना तो है ही, इसके अलावा क्या हो सकता है? कितना हो सकता है बच्चे? एटमोस्ट दो पैरेलल टेंजेंट हो सकता है। एटमोस्ट कितना हो सकता है? दो पैरेलल टेंजेंट हो सकता है। एटमोस्ट दो पैरेलल टेंजेंट हो सकता है, ज़्यादा ज़्यादा कुछ भी हो जाए। अब उसके बाद नेक्स्ट है the common point of a tangent to a circle is called. इसको तो अभी तुरंत लिखें, टेंजेंट जहाँ पे जिस पॉइंट पे टच करता है इसको शॉर्ट में हम लोग क्या बोलते हैं बच्चे? पीओसी बोलते हैं। इसको क्या बोलेंगे? पीओसी। पीओसी बोले तो point of contact, point of contact, point of contact, this is what, this is called POC. ये पहला नंबर का सवाल हो गया बच्चों, दूसरा नंबर का सवाल हो गया। अब हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कर रहा है? <clears throat> A tangent P Q at a point P, किसी पॉइंट पी से टेंजेंट पी क्यू खींचा गया of a circle of radius 5। मतलब सबसे पहले सवाल में हम लोग क्या करेंगे, एक सर्कल खींच लेंगे, एक सर्कल खींचे, इसका रेडियस 5 है और ये सर्कल का सेंटर है ओ, ठीक है। और इस पे टेंजेंट खींचा गया। ये tangent P Q at a point P, P point है, पी पॉइंट, और यहाँ से एक हम लोग टेंजेंट खींचे पी क्यू, पी उसका पॉइंट ऑफ कंटेक्ट है। पी क्यू एक टेंजेंट खींचे जो सर्कल को एक पॉइंट पे टच कर रहा है। पी क्यू देखिए आपका क्या है, ये टेंजेंट है जो सर्कल को पी पॉइंट पे टच कर रहा है। सर्कल का सेंटर ओ है और सर्कल का सेंटर ओ और रेडियस 5 है। इसका मतलब अगर हम लोग ओ से पी को ज्वाइन करें तो ये रेडियस आपका 5 सेंटीमीटर होगा और बाय थ्योरम, बाय थ्योरम से ओ पी जो है आपका ओ पी वो पी क्यू पे परपेंडिकुलर भी होगा 90, क्योंकि हम लोग पिछले क्लास में ये थ्योरम पढ़ चुके थे। अगर पी क्यू टेंजेंट है ना तो सेंटर से जो लाइन आएगा ना वो पॉइंट ऑफ कंटेक्ट पे 90 डिग्री होगा। फिर आगे क्या बोला, meets a line through the centre O at a point Q so that O Q बराबर 12। ओ से क्यू का दूरी दिया हुआ है आपका डिस्टेंस 12 सेंटीमीटर। ओ से क्यू का डिस्टेंस कितना दिया हुआ है, 12 centimetre. Then find the length of P Q. P Q हमारा क्या है, P Q is the length of tangent, P Q is the length of tangent. Here you have to find the length of tangent. तो अब सवाल में बच्चे कुछ भी नहीं है, सवाल में क्या हो गया, P O Q right angle triangle बन गया, पी पे 90 डिग्री होगा। तो clearly as per figure, clearly as per figure, figure के हिसाब से आपका ओ पी जो होगा वो परपेंडिकुलर होगा किस पे, ओ पी परपेंडिकुलर होगा पी क्यू पे, बाय थ्योरम, थ्योरम से हम लोग पढ़ चुके हैं ये चीज़। सो, कौन सा ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल पी ओ क्यू 90 कहाँ पे है, एंगल पी पे 90 है। कौन सा थ्योरम लगाएंगे बच्चे, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। पाइथागोरस थ्योरम से हमारा क्या होगा, ओ क्यू का स्क्वायर बराबर ओ पी का स्क्वायर प्लस पी क्यू के square by Pythagoras theorem, Pythagoras, Pythagoras theorem. Pythagoras theorem तो पता ही होगा बच्चों आपको, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस का square perpendicular square plus base square के बराबर होगा। तो 90 का जो सामने वाला अपोजिट होता है उसको हाइपोटेनस बोलते हैं, इसलिए ओ क्यू का स्क्वायर बराबर अदर दो साइड ओ पी का, ओ पी का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर। वैल्यू डाल दीजिए, ओ क्यू का वैल्यू है ट्वेल्व, ट्वेल्व का स्क्वायर बराबर ओ पी का वैल्यू है 5 का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर। अब सॉल्व मारिए इसको, ये देखिए 12 का स्क्वायर कितना होगा, 144, 5 का स्क्वायर 25 इधर आ गया माइनस में, बराबर पी क्यू का whole square. It imply that, देखिए 124 में 144 में 25 अगर घटेगा बच्चे तो 119 होगा बराबर पी क्यू। इधर स्क्वायर अगर हटेगा तो इधर क्या आ जाएगा, रूट, इसलिए लेंथ ऑफ टेंजेंट क्या हो गया, length of tangent, length of tangent P Q is equal to what, under root 119।
तो आपका आंसर क्या होगा, ए बी सी या D. D for Delhi is the right answer, D for Delhi is the right answer. Root under 119 centimetre is the actual length of the tangent. ठीक है, तो ये तीसरा नंबर का सवाल था और ये एग्जाम ओरिएंटेड सवाल है, ये आपका एग्जाम में इंपॉर्टेंट सवाल है। इस टाइप का सवाल एग्जाम में हर बार एक दो मार्क्स का सवाल आता ही है। सीबीएसई वाला इसको रिपीटेडली इस क्वेश्चन को रिपीट करते हैं, तो आप इसको प्रैक्टिस कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 4 जो बच्चों है वो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन, एक सर्कल खींचना है, उसमें एक लाइन दो लाइन ऐसे खींचना है ताकि एक क्या बन जाए, टेंजेंट बन जाए और एक सीकेंट बन जाए। वो कंस्ट्रक्शन से आप उसको कंपास वगैरह से करेंगे, आप उसको खुद से भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 वो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड बात है, छोटा सा बात है, उसको आप खुद से कर सकते हैं। आप बहुत समझदार बच्चे हैं, इसको आप सेल्फ भी कर सकते हैं। तो अब हम ये चैप्टर हमारा एक्सरसाइज 10.1 कंप्लीट हो गया। एक्सरसाइज 10.1 में इतना ही सवाल था बच्चों जो कि हमने कंप्लीट किया। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। 10.2 का सवाल तो करना ही है, उससे पहले 10.2 में जो थ्योरम लगेगा, जो कंसेप्ट लगेगा, उसको हम लोग पहले देखेंगे, उस थ्योरम को प्रूव करेंगे और तब हम लोग 10.2 के सवाल को सॉल्व करेंगे। तब तक आप इस वीडियो को ज़्यादा प्रैक्टिस करें, शेयर और इसको, अ, रिवाइज करते रहे ताकि आपको एग्जाम में इसका बेनिफिट मिले। ठीक है बच्चों, thanks for watching, have a good day, bye.